नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़र डालड़े है अज़की प्रमुख खबरों पर ओबामा ने कहां कि करोडो भारतियों की प्रेड़ना थे कलाम अमेरिकी राष्टपती बराक ओबामा ने पूर्व राष्टपती एपीजे अब्दुल कलाम के निधन पर शोग प्रकट करते हुए कहां कि कलाम करोडों लोगों के लिए प्रेड़ना थे उन्होंने भारत और अमेरिका के बीच अंतरिक्ष सहयोग को प्रगाड बनाने का काम किया ओबामा ने एक बयान में कहा कि अमेरिकी जनता की और से मैं पूर्व भारतिय राष्टपती डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के निधन पर भारत की जनता के प्रती गहरी सववेदना प्रकट करता हूँ उन्होंने कहा कि एक वैज्यानिक और राज़्यता डॉक्टर कलाम बहुत ही साधारन प्रिष्ट भूमी से उठकर भारत के बहुत ही एहम नेता बने तथा देश और विदेश में प्रतिष्ठा हसिल की गुजरात में भारी भारिश से जन जीवन प्रभावित 22 की मौत कम दबाओ का शेत्र बने से गुजरात के उत्तर हिस से और कच्छ शेत्र में भारी भारिश हुई जिससे जन जीवन अस्त वैस्त हो गया वर्षा संबंदी विबिन हाथ सो में 22 लोगों की मौत हो गई NDRF और SRP की टीमों को सरवाधिक प्रभावित बनासकांठा तता कच्छ जीलों में भेजा गया है भारी भारी से रेल के साथ साथ सड़क यातायाद भी प्रभावित हुआ है वही राज़ के कई शेत्रों में बिजलिया पूर्ती बाधित हो गई है अधिकारियों ने बताया कि हम्दाबाद जीले में सबसे अधिक 6 लोगों की मौत हुई है जबकि बनासकांठा में 4 मोते होने की खबर है ठाने में इमारत ढही 4 की मौत ठाने जीले के ठाकरूली में मंगलवार रात एक 4 मंजिला इमारत ढही गई हाथसे में 4 लोगों की मौत हो गई और कई लोगों के मलबे में दबने की आशंका है शेत्री आपदा परबंदन समीती के प्रमूख संदोश कदम ने बताये कि रातरी करीब 10 बच कर 40 मिनिट पर भारी बर्शा के कारण मातरूचाया नामक इमारत ढहे गई बड़े पैमाने पर राहात और बचाओ कार्य चलाया गया है तथा अभी तक तीम घायलों को बचाया गया है ठाने कल्यान भिवंडी और अमबरनाच से दमकल्टी में घटना सल्टर पहुच गई है